Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, अगर आप कोई कंटेंट क्रिएटर हैं या फिर कोई वीडियो क्रिएटर हैं, वीडियोस बनाते हैं अपनी, या फिर आपका कोई बिजनेस है जिसे आप इंस्टाग्राम की सहायता से एक्सपेंड करना चाहते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाना चाहते हैं अपने बिजनेस को, तो उसके लिए आपको इंस्टाग्राम पे business account क्रिएट करना आना चाहिए। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको यही सिखाने वाला हूं कि आप इंस्टाग्राम पर अपना business account कैसे क्रिएट कर सकते हैं। business account और प्रोफेशनल अकाउंट एक ही होते हैं, तो इसमें आपको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है कि दोनों अलग-अलग हों, ऐसा कुछ नहीं है, दोनों सेम होते हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना, मैंने स्टेप बाय स्टेप आपको सारी चीज़ें इसमें क्लियर की हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं तो इसे प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। जैसा कि आप देख सकते हैं, इसमें हमें सबसे पहले इंस्टाग्राम के अंदर जाना है और इसमें हमें अपने अकाउंट में लॉगिन कर लेना है। जैसे मैंने अपने एक डमी अकाउंट में लॉगिन किया हुआ है, तो आप इसे ऐसे ही लॉगिन कर लेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे राइट कॉर्नर में यहाँ पे आइकन दिखाई देगा अपनी प्रोफाइल पिक्चर, उस पर क्लिक कर देना है। तो आपके सामने कुछ ऐसी स्क्रीन ओपन हो जाएगी। उसके बाद आपको ये थ्री लाइंस दिखाई दे रही होंगी ऊपर सबसे टॉप कॉर्नर में राइट में, तो इस पर क्लिक करना है आपको। और उसके बाद यहाँ से आपको ये सेटिंग वाला जो पहला ऑप्शन है इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा, प्राइवेसी सिक्योरिटी एड्स अकाउंट, तो इस अकाउंट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना है इसे और नीचे आपको यहाँ पे लिखा आ जाएगा स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट, यही business account भी होता है, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज बिल्कुल मत होना। उसके बाद हमें यहाँ पे स्विच टू प्रोफेशनल अकाउंट पे क्लिक करना है। इस पे हमने जैसे ही क्लिक किया तो ये चीज़ हमारे सामने आ गई, गेट प्रोफेशनल टूल्स। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, लर्न अबाउट your followers, ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड होती हैं, ठीक है। उसके बाद कंटिन्यू, रीच मोर पीपल, मतलब आपके जो भी इंस्टाग्राम आपके लिए जो भी प्रमोशन करोगे आप, वो ज़्यादा से ज़्यादा ऑडियंस तक जाएगा। उसके बाद continue, get new contact options, उसके बाद कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद अब आपके सामने ये आता है कि कैटेगरी चूज़ करने के लिए बोल रहा है आपको कि आपका किस कैटेगरी का बिजनेस है, या कोई आप वीडियो क्रिएटर हैं, या फिर आप कोई डिजिटल क्रिएटर हैं, या कंटेंट क्रिएटर हैं, किस तरह का, या फिर आपका कोई ब्लॉग है, तो वो सब यहाँ से आ जाएगा। जैसे अगर आपका कोई डिजिटल क्रिएटर है तो आप ये डी डिजिटल क्रिएटर ये वाला सिलेक्ट कर लेंगे। ऐसे स्क्रॉल करके अगर आप कोई ब्लॉग है कोई आपका, तो यहाँ से पर्सनल ब्लॉग पे क्लिक कर लेंगे। अगर आप कोई सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं तो यहाँ से प्रोडक्ट एंड सर्विस कर लेंगे। इसी तरीके से आप वीडियो क्रिएटर हैं तो यहाँ पे वीडियो क्रिएटर ये रहा, आप इसे सिलेक्ट कर लेंगे, या फिर आप यहाँ पे भी सर्च कर सकते हैं, जैसे आप कंटेंट क्रिएटर हैं, कंटेंट क्रिएटर, तो इसमें अभी वीडियो क्रिएटर और कैटेगराइज कर दिया है उस चीज़ को कि आप किस तरह का कंटेंट है, गेमिंग का है, वीडियो है, क्रिएटर है, तो जो सा आपका है वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर सकते हैं। या फिर आपका कोई बिजनेस है तो यहाँ पे आप वो ब्रांड डाल सकते हैं, अपना ब्रांड डाल के भी आप यहाँ पे सर्च कर सकते हैं किस तरह का है, शॉपिंग रिटेल है या फिर कुछ और है, या क्लोथिंग का है, जैसे क्लोथिंग का ब्रांड है, ठीक है। तो यहाँ पे क्लोथिंग का आ गया, जैसे मान लीजिए क्लोथिंग का ही है, मैं इसे सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद डिस्प्ले कैटेगरी लेवल, इसका मतलब है कि आप इसे अपनी प्रोफाइल के अंदर डिस्प्ले करना चाहते हैं इस लेवल को या नहीं, तो मैं यहाँ पे इसे हाईलाइट कर दूँगा, ऑन कर दूँगा, तो ये मेरी प्रोफाइल में भी दिखाई देगा। वो मैं आपको आगे दिखाऊंगा ये कैसे वर्क कर रहा है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे डन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे ये आपसे बोल रहा है कि आपका बिजनेस है या फिर आप कोई क्रिएटर हैं, मतलब पब्लिक फिगर है, कंटेंट प्रोवाइड करते हैं या आर्टिस्ट हैं, कोई इन्फ्लुएंसर हैं। तो यहाँ पे हम बिज़नेस, मैंने बिज़नेस वाला सेलेक्ट किया हुआ था तो मैं ये बिज़नेस वाला सेलेक्ट करूँगा। अगर आप कोई वीडियो क्रिएटर हैं, कंटेंट क्रिएटर हैं, तो आप नीचे क्रिएटर वाला सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ ऑटोमेटिक बिजनेस सेलेक्ट है तो मैं इस पर नेक्स्ट कर देता हूँ। उसके बाद यहाँ पे आपको अपनी ईमेल आईडी, फ़ोन नंबर और बिज़नेस एड्रेस चाहें तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं, जिससे आपके बिज़नेस को कोई भी आपकी प्रोफाइल पे आए तो वो डायरेक्ट आपको फ़ोन नंबर करके या फिर ईमेल करके या फिर आपका एड्रेस है उस पे जाके आपसे कांटेक्ट कर सके। तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे आप फिलअप कर सकते हो। उसके बाद आपको यहाँ पे नीचे ऑप्शन मिल रहा है डिस्प्ले कॉन्टैक्ट इन्फो, तो यहाँ पे आप इस कॉन्टैक्ट इन्फो को अगर अपनी प्रोफाइल में दिखाना चाहते हो तो आप इसे हाईलाइट कर देंगे, और अगर आप नहीं दिखाना चाहते तो आप इसे फिर से ऑफ ही रख देंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखा रहा है don't use my contact info, ठीक है। तो इसमें हम इन दोनों में से किसी को भी सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप नहीं दिखाना चाहते तो इसे यूज़ कर लें, दिखाना चाहते हैं तो इसे कर लें। नेक्स्ट को, ठीक है, नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद कनेक्ट टू फेसबुक बोल रहा है, मतलब अगर आपका फेसबुक अकाउंट है तो आप उससे भी इसे कनेक्ट कर सकते हैं। यहाँ से लॉगिन, नीचे लॉगिन इनटू फेसबुक करके इस पर क्लिक करेंगे तो ये फेसबुक के पेज पे रीडायरेक्ट कर देगा आपको। वहाँ से जाके आप फेसबुक का आईडी पासवर्ड डाल के इसमें लॉगिन कर सकते हैं और उसको इससे कनेक्ट कर सकते हैं, ताकि आप जो भी यहाँ पे पोस्ट करें वहाँ पे नीचे फिर जब आप पोस्ट करेंगे तो वहाँ फेसबुक का ऑप्शन भी आ जाएगा। तो अगर आप उसे भी ऑन कर देंगे तो दोनों जगह एक साथ पोस्ट हो सकता है, ठीक है। इससे आपका बिजनेस जो है वो ज़्यादा एक्सपेंड होने के चांसेस रहते हैं, ज़्यादा ऑडियंस उस पर आने के चांसेस रहते हैं। अभी मैं फ़िलहाल के लिए इसे स्किप कर देता हूँ।
उसके बाद यहाँ पे आपको ये पांच स्टेप बोल रहा है, यहाँ पे लिखा रहा है वेलकम, ठीक है ना। You have professional tool to connect with your audience on Instagram, let's get started. उसके बाद ये पांच स्टेप हैं। सबसे पहला है complete your profile, learn from others, invite friends, share photos and videos, explore professional tools. ठीक है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ इन सब में क्या क्या है। सबसे पहला है ये कंप्लीट योर प्रोफाइल, इसके सामने ये एरो है, इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे नीचे यहाँ पे ये रेड आइकन दिख रहा है आपको, मतलब मैंने इसमें बायो अभी कुछ भी नहीं लिखी, इसलिए हमें कह रहा है बायो लिखने के लिए। तो यहाँ पे कुछ भी लिख सकते हैं, I am a business man. अभी फ़िलहाल के लिए मैं ऐसे कुछ भी लिख देता हूँ, डन कर देता हूँ। तो अब हट गया, आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ऊपर जो आपको टिक का निशान दिखाई दे रहा है, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। ये देखिए हमारा पहला स्टेप कंप्लीट हो गया। लर्न फ्रॉम अदर्स आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे। मतलब आप इस टाइप के जो बिज़नेस करते हैं उस टाइप के जो भी अकाउंट्स हैं उन्हें आप यहाँ से फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, जैसे मैं एक दो कर देता हूँ जिससे ये डन हो जाए। जैसे ये क्लोथिंग का ब्रांड है और जैसे ये भी क्लोथिंग का है। उसके बाद ऊपर डन पे क्लिक कर देंगे तो ये भी हो चुका है, देख सकते हैं आप। उसके बाद इनवाइट फ्रेंड्स का ऑप्शन आता है इसमें, तो इस पर प्लस पे क्लिक करेंगे। अब इसे आप एसएमएस के थ्रू अपने फ्रेंड्स को इनवाइट कर सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे या, या फिर आप ईमेल के थ्रू कर सकते हैं, या फिर कॉन्टैक्ट्स हैं यहाँ से फॉलो कॉन्टैक्ट्स, तो यहाँ पे आपके सारे कॉन्टैक्ट्स आ जाएंगे। वहाँ से जो इंस्टा पे होंगे तो वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। जैसे ये इनवाइट फ्रेंड्स बाय ईमेल है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ जस्ट आपको समझाने के लिए। उसके बाद हटा देता हूँ और यहाँ से डन कर देता हूँ। तो ये स्टेप भी हमारा कंप्लीट हो गया। उसके बाद शेयर फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ हैं, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे लिख रहा है get started by posting three photos और videos within your first week for higher engagement. मतलब आपको कम से कम तीन फ़ोटो इसमें अपलोड करनी पड़ेंगी, या फिर वीडियोस भी हो सकती हैं वो वो आपके ऊपर है जो भी आप इसमें अपलोड करना चाहें। एक पहले फर्स्ट वीक में आपको ये पोस्ट करनी होंगी, तो ये ज़रूर कर लेना आप। ये वाला स्टेप भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ठीक है, मैं अभी क्रिएट नहीं कर रहा, कैंसिल कर देता हूँ। उसके बाद इसमें है एक्सप्लोर प्रोफेशनल टूल्स, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे इनसाइट्स है कि आपका जो कंटेंट है वो किस तरीके से वर्क कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ से गो टू इनसाइट्स में जाके आप इस पर क्लिक करके उसे चेक कर सकते हैं यहाँ पे इनसाइट्स में।
ये आप देख सकते हैं अकाउंट्स, रीच, कॉन्टैक्ट, इंटरेक्शन, ठीक है, जो भी आपके कंटेंट से इंटरेक्ट हुए हैं वो यहाँ पे शो हो जाएंगे। आपके टोटल फॉलोअर्स हैं, ये ऑडियंस है, यहाँ पे शो हो जाएगी। नीचे स्क्रॉल करेंगे, कंटेंट you shared, यहाँ पे शेयर हो जाएंगे वो सारे जो जो आप शेयर करेंगे, रील होगी, वीडियो, पोस्ट, स्टोरी, ठीक है, सारी चीज़ें यहाँ पे शो हो जाएंगी आपको। ये लास्ट सेवन डेज़ का है, इस पर क्लिक करके आप इसके चेंज कर सकते हैं जितने दिन का आप देखना चाहते हैं। उसके बाद आपको यहाँ से बैक कर देना है। उसके बाद नीचे यहाँ पे प्रमोशंस हैं, यहाँ पे आपको आपके प्रमोशंस सारे दिखाई देंगे। गो टू प्रमोशन पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ से प्रमोशन की सारी डिटेल आएगी। वो मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा, क्योंकि उसमें मैं आपको सिखाऊंगा कि आप कैसे प्रमोट करते हैं अपने बिज़नेस को यहाँ से, या फिर कोई कंटेंट क्रिएटर हैं तब भी आप अपने पोस्ट, किसी भी पोस्ट वीडियो को कैसे यहाँ पे इंस्टाग्राम पे प्रमोट किया जाता है, वो मैं आपको अगली वीडियो में सिखाऊंगा। तो यहाँ से बैक आ जाएंगे, ठीक है। यहाँ से ऊपर ये डन का ऑप्शन है राइट में, इस पर क्लिक कर देंगे तो ये स्टेप भी हो गया। बस अब ये एक ही स्टेप रह गया है हमारा, जो है शेयर फ़ोटोज़ एंड वीडियोज़ वाला। तो ये आप खुद कर लेंगे, तीन वीडियो या फ़ोटो डाल के, ठीक है। उसके बाद यहाँ से क्रॉस कर देंगे तो ये स्टेप हमें यहाँ पे दिखा रहा है ऊपर फोर ऑफ फाइव में, ठीक है। तो अब हमारा होम पेज आप देख सकते हैं कैसा दिख रहा है। ये क्लोथिंग ब्रांड यहाँ पे हमारे नाम के नीचे आ गया है, जो मैंने वो डिस्प्ले वाला ऑन किया था उसकी वजह से। एडिट प्रोफाइल, प्रमोशंस का ऑप्शन मिल गया, इनसाइट्स का ऑप्शन मिल गया है हमें यहाँ पे। तो इस तरीके से ये एक अब एक business account बन चुका है हमारा। इस तरीके से आप बहुत ही आसानी से business account अपना क्रिएट कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर।
तो फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गई होगी और अब आपको इंस्टाग्राम पे business account बनाना आ गया होगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you.